जान जाती है तो जाए बेखाओफ आवाज बन कर जीना चाहती हूं जी हाँ ऐसा ही कह रही है काली के पोस्टर की डारेक्टर लेना आपको बता दें कि डॉक्यूमेंटरी काली के पोस्टर पर देली को सिगरेट पीते और हाथ में एलजीवी टीक्यू का जंडा थामें दिखाई जाने की वज़र से आलोचनाओं का शिकार हो रही है पिल निर्मादा लीना ने कहा है कि वाज जब तक जिन्दा है तब तक बेखाओफ अपनी आवाज बुलंद करना जारी रखेंगो अब काली की पोस्टर ने शोशल मीडिया पर दुफान खड़ा कर दिया है और ये विवाद अरेस्ट लीना मडी में एक लाई हैस्टाग के साथ ट्रेंड कर रहा है शोशल मीडिया पर इसका विरोध करने वालों कारोप है कि फिल्म निर्माता धार्मिक भावनाओं को ठेस पहुचा रही है इस बीच गौफ महासभा संग्विटन के एक सदस ने कहा है कि उन्होंने दिल्ली पुलिस में इसकी शिकायट की है तो वहीं फिल्म निर्देश का ने ये कहते हुए पलटवार किया है कि वह इसके लिए अपनी जान देने को भी तयार है मणी मेकलाई ने इस विवाद को लेकर जवाब देते हुए अपनी टुटर अकाउंट में तमिल भाषा में लिखा है कि मेरे पास खाने के लिए कुछ नहीं है जब तक मैं जीवित हूँ मैं बेखाफ आवाज बन कर जीना चाहती हूँ अगर इसकी कीमत मेरी जिन्दगी है तो इसे भी दिया जा सकता है मणी मेकलाई ने लोगों से पोस्टर को समझने और फिल्म को देखने का भी अग्रह किया है और ये कहा है कि फिल्म एक शाम टोरंटो शहर की सड़कों पर काली के तहलने के दोरान पी घटनाओं के बारे में है अगर वो फिल्म देखते हैं तो वो अरेस लीना मेकलाई की बज़ाए लव यू लीना मणी मेकलाई हैश्टाइक लगाएंगे वही काली के पोस्टर पर महुआ मूत्रा ने कहा है कि हिंदु धर्म के अंदर काली की भक्त होने के नाते मुझे अपनी काली की कलपना करने की सवतंत्रता है ये मेरी सवतंत्रता है और मुझे नहीं लगता कि इससे किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचनी जाहिए मुझे उतनी ही आजादी है जितनी आपको अपने भगवान की पूज़ा करने की